नई गेहूँ का भाव सत्ताईस सौ पहुँचा, आगे क्या भाव तीन हजार के पार सस्टेन रह पाएँगे? आइए जानने की कोशिश करते हैं। वहीं अगर बीते सप्ताह की बात की जाए तो बीते सप्ताह गेहूँ में मांग न रहने से भाव में पैंसठ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट दर्ज की गई, लेकिन जैसे ही खुले बाजार में बिक्री बंद हुई, बाजार में डिमांड बढ़ी और भाव में मजबूती देखने को मिली। वहीं पिछले सप्ताह की स्थिरता के बाद इस बार गुजरात के बाजारों में भी खरीदार देखने को मिले और भाव में कुछ मजबूती आई। उधर दाहोद लाइन में भी बाजार के भाव में तीस रुपए की तेजी देखने को मिली। मिलर्स और ट्रेडर्स का कहना है कि बाजार में फिलहाल माल की कमी है, जिस कारण से गेहूँ के भाव मजबूत देखने को मिल रहे हैं। वहीं छत्तीसगढ़ के बाजारों में भी तेजी का रुख देखने को मिला। रायपुर के बाजारों में भाव में पंद्रह रुपए की तेजी देखने को मिली और ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि अगले सप्ताह भी गेहूँ की कीमतों में तेजी बरकरार रह सकती है। दरअसल उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी भाव में मजबूती का रुझान देखने को मिल रहा है। देश के अन्य राज्यों की तुलना में उत्तर प्रदेश के बाजारों में ज़्यादा तेजी देखने को मिल रही है और वहीं कानपुर के बारह में भी भाव पिचहत्तर रुपये की मजबूती के साथ कारोबार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। जानकारों का कहना है कि होली के पहले उत्तर प्रदेश के बाजारों में एक अच्छी तेजी की उम्मीद की जा सकती है। उधर अमेरिकी कृषि विभाग ने बताया है कि निर्यातकों ने 2023-24 विपणन वर्ष में डिलीवरी के लिए चीन को एक लाख तीस हजार मीट्रिक टन नरम लाल शीतकालीन गेहूँ की बिक्री रद्द कर दी है। वहीं बेंचमार्क शिकागो गेहूँ वायदा बुधवार को तीन साल के अपने सबसे निचले स्तर पर गिर गया था। उद्योग जानकारों का कहना है कि इंडोनेशिया के 2024 गेहूँ आयात में भी पाँच परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी देखने को मिली है। वहीं मध्य प्रदेश में किसान पंजीकरण की अवधि दोबारा से बढ़ने पर काफ़ी खुश हैं। आपको बता दें कि पहले यह पंजीकरण की अंतिम तारीख एक मार्च थी, अब इसको बढ़ाकर 6 मार्च किया गया, किंतु पंजीकरण की संख्या पिछले साल से कम है, इसलिए सरकार ने 6 मार्च से भी इसको बढ़ाकर आगे 10 मार्च तक कर दिया है। वहीं सप्ताह के आखिरी तीन दिन बाजारों में भाव काफ़ी कमजोरी के साथ कारोबार करते दिखाई दिए थे, लेकिन इस सप्ताह उम्मीद की जा रही है कि भाव में तेजी बनी रह सकती है, क्योंकि बाजार में खरीदारी निचले स्तरों पर देखने को मिल रही है। वहीं सरकार ने चक्की प्लांट वाले और छोटे मिलर्स की टेंडर में मिलने वाले गेहूँ की मात्रा को भी कम कर दिया है, जिस कारण से बाजार में चक्की प्लांट और छोटे मिलर्स की खरीदारी देखने को मिल रही है। वहीं अभी हाल ही में हुई बारिश से भी गेहूँ की फसल को नुकसान बताया जा रहा है और भावों में गिरावट आवक का प्रेशर बढ़ने पर ही हो सकता है, ऐसा बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं। अगर आवकें बढ़ेंगी तो भाव में गिरावट आ सकती है, अदरवाइज सरकार अगर कोई ऐसी पॉलिसी ले आए जिससे गेहूँ के दामों को नियंत्रित किया जा सके। इसके अलावा फिलहाल कोई भी ऐसी स्थिति बनती हुई दिखाई नहीं दे रही जो गेहूँ के दाम को नीचे ले आए। बाजार जानकारों का कहना है कि आने वाले समय में गेहूँ में तेजी बनी रह सकती है। वहीं मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश और हरियाणा में भी गेहूं की MSP पर बढ़ोतरी की जा सकती है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक फिलहाल इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन अनुमान है कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हरियाणा में MSP पर बढ़ोतरी की जा सकती है। वहीं आपको बता दें कि अगले सप्ताह से केंद्रीय पुल में भी गेहूं का स्टॉक आना शुरू हो जाएगा। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि फिलहाल गेहूं के फंडामेंटल मजबूती की तरफ इशारा करते हुए दिखाई देते हैं। Bureau report, market times TV.